असलाँ अलेकुम दोस्तों मैं शाहिदा परवीन हजीरुएक और नीले सिपी के साथ फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी समोसे बिल्कुल मार्किट के जैसे आपको बहुत ही मज़ा आएगा यह समोसे खाने में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं लेकिन उ आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं यमी समोसे बनाने की आलू के समोसे बनाने के लिए यहां पर मैंने 500 ग्राम आलू ले लिए और इन्हें अच्छे से बाइल करके इनका छिलका हटा दिया है अब यहां पर कुछ ड्राय मसाले मैंने लिए हैं जिसमें यह एक चमच जीरा है और एक चमच भरके खाड़ा सूखा धनिया और आठ से अच्छे से लिए जीरा आड़ा देगा है और इसमें एक चमच तेल डाला है और जीरा प्रहारि और अच्छे से फ्राइल हो गया है तो यहां हमने यहां पर दो से तीन पिंच मैंने हींग एट किसे हैं अब यहाँ पर आलू को मैंने इस तरह से हाथ से तोड़ लिया था थोड़ा बड़े और छोटे टुकलेश के कर लिये हैं आलू को गड़ाई में एड़ किया है और थोड़ा सा मिक्स कर लेने के बाद मैंने यहां पर तीन हरी मिल्च लिए जिसे मैंने थोड़ा बारी काटा है इसमें एड़ किया मिल्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं इसके बाद मैंने यहाँ पर हर ऑड फी मतर भी ली एक पाणी में अच्छे से वाइल कर लिया था थोड़ा सा मैंने इसे पहले से ही घर्ला लिया था और आप मतर को इसके भी कर सकते हैं यहां पर मैंने आधा चमच हल्डी हम फाउडर रियुजा है इसे भी इसमें आड़ किया है और यह ऊट्राइस जो मसारा मैंने आपको दिखाए था उस वर कि सभी आड़ किया है कि और雨 मसारों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धन्या पती लिया है और इसे भी इसमें एड़ किया है और आधा चंपच नमक लिया है नमक आप अपने टास के हिसाब से कमा जादा कर सकते हैं और सभी चीज़ें इसमें मैंने एड़ कर दी हूँ और सभी को अच्छे से मिक्स करके मैंने इसे पास से साथ नट के लिए अच्छे से भून लिया है और मटर और आलू की तो पहले से ही वाइल थे तो इसलिए इसमें इसको गलाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है तो फ बोल में एड़ कर लेते हैं तो आलू को मैंने यहां पर एक बोल में एड़ कर लिया है और अब यहां पर मैंने यह एक डेढ़ कप भर के मैदा लिया है आधा कप और यह बजन में लगभग तीन साड़े तीन सो ग्राम मैदा मैंने यहां पर लिया है और आधा चम्मच नमक एड़ किया है आ थोड़ा सा मैं ने यहां पर अजवाइंग है इसे बीस में एड़ किया है और अब यहां पर बांट कप मैंने जीघ दो अप्र two iqreen ऑड़ किया है आप इसमे गी भी आड़ कर सकते हैं और सभी चीजों को मैंने यहां पर अच्छे से लिए मिक्स कर लिया है और यहां पर यह मौयन हमारा काफी अच्छे से रेडी हो चुका है तो मैंने इसका एक थोड़ा सा पानी इसमें एड़ करके इसका एक इसमूज सा डो बना लिया है और अब भी से 10 मिनट के लिए धकन रगा के रेस्ट के लिए रख देंगे और 10 मिनट हो गय मैंने इसे बेला है और दंबे शेव में बैगने के बाद मैंने यहां पर इसे बीच से कट कर लिया है और अब यहां पर यह एक पीस मैंने उठा के इस पर चारो तरफ थोड़ा सा पानी लगा दिया है और इसे इस तरह से पानी को चारो तरफ लगाने के बाद मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया है एक कौन सा बना लिया है और इसमें आलू इसमें मैंने भरे हैं एक चमच भर रिखे से लुखिज़ सब्सक्राओं और स्क that नहीं है यह युक हिएगा और प्रिको लेकर से इस flour इंट किया है, इसे इस तरह से प्रेस करें हर्टासा प्रेशाया के इस तरह सरसी नहीं कि या था भातल तो इस तरह समूसे में ड sneaking रेडросावमiction हूं कि पहले की ही तरह पहले ही पानी लगाया और उसके बाद मैंने इसे एक कोन के अकार में बनाके इसमें एक चमच भरके आलू एड़ किये हैं और फिर से दोबारा से वही प्रोसेज मैंने इसमे पानी दगाया है चारो तरफ ताकि समोसा अच्छे से इसमें फोल्ड हो जाए और यह देखे इसी तरह से पहले प्रोसेस की तरह मैंने इसे थोड़ा सा प्रेस करके घुमा के और पीछे से समोसे के शेव में से बना लिया है तो यहाँ पर दूसा समोसा भी हमारा बन के रेडी हो चुका है और बागी के सभ समोसे में बना लिये हैं यह सभी समोसे हमारे रेडी हो चुके हैं तो यहाँ पर गैस पर मैंने यह कड़ाई रख दी यह दोबारा से और इसमें मैंने रिफाइंड एड़ किया है आप इसे तलने के लिए घी का भी यूज़ कर सकते हैं तो यहाँ पर घी सौरी तेल काफी मैंने इसमें यह समोसे एड़ कर दी हैं तो जितने मेरी कड़ाई में आ सकते हैं मैंने उतने इसमें छे समोसे एड़ किये हैं आप भी उतने ही एड़ किजिएगा जितने आपकी कड़ाई में आ सके और समोसों को अभी हम थोड़ी सी देर ऐसे ही रहने देंगे और फ्लेम क मैंने बिल्कुल लो पे रखा है और दो से तीन मिनट तक कि ये लो फ्लेम पे अच्छे से कुख हो गए हैं तो मैंने इसे एक साइड से पलट दिया है और इस साइड से भी हम इसे लो फ्लेम पे ही इसी तरह से से लेंगे और समोसो को कुख होते वे तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये दूसरे साइड से भी अच्छे से सिख गए हैं तो मैंने इसे फिर से दोबारा से पलट दिया है सभी समोसो को और हम इसे फिर से ऐसे ही दो से तीन मिनट तक के बिल्कुल लो फ्लेम पे से रहेंगे और आप इस समोसे दोनों साइट से काफी अच्छे से सिख गए हैं और इसमें बहुत ही अच्छा सा ये कलर आया है आप देख सकते हैं तो थोड़ी देर हम इसे ऐसे ही 2-3 मिनट तक के और ऐसे ही कुख होने देंगे और थोड़ा साइधा उधर से घुमाते रहेंगे और बस तर्ण नहां पर हमारे सारे समोसे काफी अच्छे से कुख हो गए हैं और ये काफी देल तक के 3-4 मिनट तक के काफी अच्छे से हर साइड से लो फ्लेम पे कुक होते रहे थे तो मैंने इसे अब एक देखी हमारा समोसा रेडी है तो मैं इसे अब एक प्लेट में बाहर निकार ले रही हूँ और सभी समोसे हमारे अच्छे से जितने कड़ाई में थे अच्छे से सिख गए हैं तो मैं सभी को इसे बाहर निकार ले रही है तो बस फ्रेंट यहां पर हमारे यह सारे समोसे अच्छे से तयार हो चुके हैं और इसी प्रोसेस से हम बागी के सारे समोसे जो और बनाए थे वो भी सब इसी तरह से अच्छे से कुख कर लेंगे लो फ्लेम पर और फ्रेंट्स यहां पे हमारे सभी समोसे अच्छे से रेडी हो चुके हैं और आप इसे शाम की चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं या आप सुबा के नाश्टे में भी से खा सकते हैं तो मैंने इसे रेड चटनी के साथ शर्व किया है आप इसे ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं और यह भी मैंने घर में ही बनाया था यह टमाटर का सॉस और इसकी रेसिपी मैं पहले ही अप्लोड कर चुकी हूं इसका लिंक मैंने डिसक्रब्शन बाक्स में दे रखा है तो即ि अगर समोसे की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगए इन्शालला एक और नही रेसिपी में जल्दी मिलूंगी अपना बहुत सारा ख की जिएगा असलों अल्देकुम